दोस्तों स्वागत है आपका Hindi Defence Show के एक और एपिसोड में। एक से दो दिन में भारत अपना सबसे potent longest range nuclear capable ballistic missile Agni five का टेस्ट करने जा रहा है। और यह सिर्फ Agni-5 का टेस्ट ही नहीं होगा, बल्कि भारत पहली बार M I R V technology को भी डेमोन्स्ट्रेट करने जा रहा है। M I R V technology यानी कि multiple independently targetable re entry vehicles. इस टेक्नोलॉजी की मदद से Agni-5 एक ही लॉन्च में अलग अलग शहर को तबाह कर सकता है, वो भी सैकड़ों किलोमीटर दूर। फॉर एग्जाम्पल, अगर भारत और चाइना के बीच युद्ध होता है और भारत टारगेट करना चाहता है चीन के तीन से चार शहर एक ही बार में, जो कि आपस में एक से दो सौ किलोमीटर दूर हैं, तो भारत M I R V technology की मदद से यह काम आसानी से कर सकता है। और यही कारण है कि जब से भारत ने Agni-5 का टेस्ट अनाउंस किया है M I R V technology के साथ, तब से चाइनीज पी एल ए और वहाँ के डिफेंस एनालिस्ट की नींद हराम है। दोस्तों Agni-5 में M I R V technology का यूज़ तो किया ही जा रहा है, लेकिन इस Agni-5 में एक और खास बात है जो चीन के लिए चिंता का विषय बना हुआ है। Agni-5 से पहले Agni four और थ्री को भारत ने ऑलरेडी डिप्लॉय किया हुआ है और Agni-5 और Agni 3 और फोर में रेंज का फर्क तो है ही, लेकिन Agni-5 की एक सबसे बड़ी खास बात है जिससे चीन डरा हुआ है। दरअसल Agni four और Agni 3 को भारत को डिप्लॉय करना पड़ता है भारत चीन के बॉर्डर के पास, जिससे चीन चाहे तो ट्रैक कर इसे डिस्ट्रॉय कर सकता है। लेकिन Agni-5 missile के साथ ऐसा नहीं है। इस मिसाइल को डीप इंडियन टेरिटरी में डिप्लॉय किया जा सकता है, जो कि एक canister based highly mobile highly mobile भी होगा और इसे चीन के लिए मिसाइल को ट्रैक कर पाना नामुमकिन होगा। चीन के डर का आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चीन ने भारत पर Agni-5 missile को लेकर झूठ बोलने का आरोप लगाया है और उनका कहना है कि भारतीय Agni-5 missile के रेंज को लेकर भारत झूठ बोल रहा है और दरअसल इस मिसाइल का रेंज आठ हज़ार किलोमीटर है, ना कि पाँच हज़ार किलोमीटर। चाइना का कहना है कि Agni-5 का रेंज पूरे के रेंज में पूरा एशिया तो आता ही है, बल्कि आधा यूरोप भी आता है और इसे लेकर चीन ने यूरोपियन देशों को डराने की भी कोशिश की, जबकि चीन के पास खुद ऐसे ballistic missile है जिसका रेंज चौदह हज़ार किलोमीटर तक है। दोस्तों चीन यही नहीं रुका और यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशन का हवाला देते हुए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल तक पहुंच गया। यह एक कोशिश थी चीन की तरफ से ताकि कुछ यूरोपियन देशों को डराकर उनकी मदद से Agni-5 की कैपेबिलिटीज़ को घटाया जा सके, रोका जा सके। दोस्तों भारत ने पहले से Agni four और थ्री डिप्लॉय किया हुआ है, जो कि एक बहुत ही कैपेबल मिसाइल है चीन को तबाह करने के लिए, लेकिन चीन इसे ट्रैक और ट्रैक और डिस्ट्रॉय कर सकता है इससे पहले कि भारत उसे यूज करे। लेकिन Agni-5 ऐसा नहीं है। Agni-5 को बॉर्डर के नज़दीक डिप्लॉय नहीं किया जाएगा, बल्कि भारत के बहुत अंदर इसे डिप्लॉय किया जाएगा और इसके कैनिस्टर बेस्ड मॉडल को रेगुलर मूव भी किया जा सकता है, जिसे चीन कभी ट्रैक नहीं कर सकेगा। और यही वजह है कि Agni-5 को लेकर चाइना काफ़ी परेशान भी है। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है Agni-5 का एक्चुअल रेंज कितना होगा? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।